Hello everyone, welcome to Raksha Academy. कैसे हैं आप? सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद देना चाहूंगा, आप सभी की वजह से आज RAKSHA ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर एक लाख सब्सक्राइबर पूरे हुए हैं। और इसके साथ साथ एक और जो खुशी की बात आप सभी लोगों को पता है कि ग्यारह अप्रैल को MPPSC PRELIMS दो हज़ार बीस का एग्जाम होने वाला है। और उससे भी अच्छी बात कि कल MPPSC ने अपना एक कैलेंडर जारी कर दिया है दो हज़ार इक्कीस का, जिसमें आप दो हज़ार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में फाइनल सिलेक्शन लेने वाले हैं। तो RAKSHA ACADEMY ने तो अपने पढ़ाई को, अपने वीडियोस को गति प्रदान कर दी है, आप भी अपने अध्ययन को गति प्रदान करें और जितना जल्दी से जल्दी हो सके सिलेबस कवर करें, कोर्स कवर करें, ठीक है। इसके पहले जब हम मिलते थे तब हम एम सी क्यू के साथ आते थे। पॉलिटी के जो एम सी क्यू थे उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम से लेकर लगभग राष्ट्रपति के तीसरे पार्ट तक हमने एम सी क्यू सॉल्व किए थे। रोज हम दस प्रश्न सॉल्व करते थे, जिसमें क्या देखते थे, दस के साथ साथ उसकी डिटेल देखते थे। तो लगभग ऐसे पंद्रह से बीस प्रश्न आपके एक वीडियो में कवर हो रहे थे। अगर आप वो वीडियोस वापस से देखना चाहते हैं तो एक बार जाएं और डिस्क्रिप्शन में जो प्लेलिस्ट की लिंक डली हुई है मेरी, उस पर क्लिक करें, आपको लगभग चौबीस से पच्चीस वीडियोस मिल जाएंगे। वो वीडियोस एकदम एग्जाम सेंट्रिक हैं, आप एक बार देखिएगा जरूर, उसमें आपके एमसीक्यूज कवर होने वाले हैं। वापस से हम उस सीरीज को स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले panchayati raj को भी हमें पढ़ना है। प्रीलिम्स की यूनिट फाइव देखिएगा, प्रीलिम्स की यूनिट फाइव में panchayati raj दिया हुआ है। पहले हम panchayati raj को भारत के संदर्भ में देखेंगे, इसके बाद हम panchayati raj को मध्य प्रदेश के संदर्भ में देखने वाले हैं, ठीक है। panchayati raj में हमें देखना क्या क्या है, panchayati raj का अर्थ क्या है, पहली बात panchayati raj का अर्थ क्या है पहली बात। दूसरी, अर्थ, उद्भव एवं विकास। उद्भव एवं विकास का मतलब कि panchayati raj का विकास कहां से हुआ, कैसे माना जाता है, उसका इतिहास क्या है, इस पर हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। सबसे ज्यादा जो प्रश्न बनते हैं वो बनते हैं प्रमुख समितियों से, यानी कि panchayati raj के लिए जो कार्यक्रम गठित किए गए थे, सामुदायिक विकास कार्यक्रम और राष्ट्रीय विस्तार योजना, ये दोनों ही उन्नीस सौ बावन में आए थे। इनके लिए इनके लिए सुधार जो समिति गठित की गई थी, जैसे मैं बता दूं बलवंत राय मेहता समिति, apart from this Ashok Mehta समिति, जी वी के राव समिति, ये जो सारी समितियां हैं इससे भी प्रश्न सबसे ज्यादा आते हैं। संवैधानिक संशोधन सेवेंटी थर्ड लिखा है सिर्फ मैंने, इसके साथ साथ हम सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी देखने वाले हैं। और लास्ट में हमें देखना है मध्य प्रदेश में panchayati raj. इस बार देखा जाए तो प्रीलिम्स की जो ANAND SIR ने स्ट्रेटेजी बताई है उसके साथ साथ एक रक्षा फॉर्मूला भी दिया है। अगर आप उस रक्षा फॉर्मूले को फॉलो करेंगे, जाहिर सी बात है आप प्रीलिम्स दो हज़ार बीस का एग्जाम क्रॉस करने वाले हो। ना सिर्फ ये आपसे बता रहा हूं, बल्कि ये हमारी पूरी RAKSHA ACADEMY की टीम भी फॉलो कर रही है, तो आप प्लीज एक बार इसको फॉलो करके देखें। और अब हम बात करते हैं अपने टॉपिक की, सीधे ज्यादा भटकेंगे नहीं। और आप एक चीज बोलना चाहूंगा कि आप जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो, panchayati raj देख रहे हो, राज्यपाल देख रहे हो, राज्यपाल के अलावा या कोई भी अधिनियम पढ़ रहे हो, इसके अलावा अगर आप एमपी में उद्योग वगैरह देख रहे हो, कुछ भी देख रहे हो, आप सबसे पहले लास्ट ईयर के प्रैक्टिस सेट एनालाइज करो, क्वेश्चन पेपर्स एनालाइज करो, उसमें ये देखो कि प्रश्नों की प्रवृत्ति क्या है।
क्या होता है कि आप अगर कोई टॉपिक पढ़ते हो तो टॉपिक पढ़ के तुरंत के तुरंत छोड़ देते हो, उसके एमसीक्यूज भी नहीं सॉल्व करने होते आपको और ना ही आपको रिवीजन दोबारा से उसका करना होता है, ठीक है। तो ये सबसे गलत बात है। इसी वजह से जब प्रीलिम्स का एग्जाम आता है उसके आप पंद्रह से बीस दिन पहले इतने ज्यादा भड़बड़ा जाते हैं, इतने ज्यादा टेंशनाइज्ड हो जाते हैं कि मैंने तो कुछ पढ़ा ही नहीं। आप जैसा आनंद सर बोल रहे हैं, जैसा raksha ACADEMY की टीम बोल रही है कि एमसीक्यू सॉल्व करते जाएं, एटलीस्ट एक से दो दिन आप अपने हफ्ते में रिवीजन के लिए रखें कि जितना आपने रिवीजन पढ़ा है उसका रिवीजन करते जाएं, तो जाहिर सी बात है प्रीलिम्स आपका निकलेगा, ठीक है। panchayati raj का अर्थ क्या है, अगर हम इन शॉर्ट बोलें तो शासन को जनता के दरवाजे पर लाकर खड़ा कर देना, यानी कि राजनीतिक शक्ति का जो विस्तार है वो आम जनता के हाथों तक हो। क्या हो? आम जनता के हाथों में जो जन सहभागिता है वो लोकतंत्र में होनी चाहिए। बलवंत राय मेहता ने बोला था कि एक लोकतंत्र तभी सफल लोकतंत्र बन सकता है जब उसमें जन सहभागिता होगी, यानी कि शासन के निर्णय में जनता की भागीदारी, ठीक है। तो panchayati raj का अर्थ क्या है वो हम देखते हैं, इसके बाद फिर हम आगे की चीजें कंटिन्यू करेंगे। panchayati raj भारत में ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की एक प्रणाली है। panchayati raj क्या है? भारत में ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की एक प्रणाली है। और स्थानीय स्वशासन का अर्थ क्या है? गांव और जिला स्तर का शासन। ग्रामीण और जिले स्तर के शासन को क्या कहते हैं? पंचायत स्थानीय स्वशासन कहते हैं। अर्थात एक ऐसा शासन जिसमें राजनीतिक शक्ति का विस्तार आम जनता के हाथों तक हो। एक ऐसा शासन, अगर आपसे कोई panchayati raj की परिभाषा पूछता है, आप इस तरह की परिभाषा बताएंगे कि एक ऐसा शासन जिसमें राजनीतिक शक्ति का विस्तार आम जनता के हाथों तक है हो, और वो उसमें क्या अपनी समस्याओं का निराकरण जो है वो स्वयं कर पाए, तो उसमें जो परिभाषा होगी, अगर आप ऐसी परिभाषा बताएंगे तो बहुत अच्छी ये परिभाषा आपकी लगेगी। और इससे भी अच्छी एक और परिभाषा एक और लिखा है मैंने, वो पढ़ लीजिए आप सबसे पहले। स्थानीय जो है, स्थानीय जनता द्वारा स्थानीय चुनाव के माध्यम से। जनता कहाँ की होनी चाहिए? जनता भी उसी गांव की होनी चाहिए, और चुनाव भी कहाँ होगा? चुनाव भी उसी गांव में होगा। स्थानीय जनता द्वारा स्थानीय चुनाव के माध्यम से स्थानीय प्रतिनिधि द्वारा, प्रतिनिधि भी कहाँ का होना चाहिए? स्थानीय, यानी कि उसी गांव का होना चाहिए। ये इसलिए क्योंकि अगर कोई एक गांव का व्यक्ति है तो वही अपने गांव की समस्याएं, वही अपने गांव की कमियां और वही अपने गांव के लोगों को जान पाएगा। आप सोचो कि अगर कोई छतरपुर में रहने वाला व्यक्ति है या जबलपुर में रहने वाला व्यक्ति है और जबलपुर के आसपास के गांव में जाए और उस, वो पहली बार उस गांव में गया है और प्रतिनिधि बन जाए, चुनाव लड़ ले वो, तो क्या उसको पता होगा कि कहाँ कौन सी समस्याएं आ रही हैं, गांव वाले क्या प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं? नहीं पता होगा। इसीलिए क्या लिखा, स्थानीय प्रतिनिधि द्वारा, ताकि वह चुनाव लड़ने के बाद जो जो कमियां हैं, जो जो चीजें नहीं हो पा रही हैं गांव में, जैसे बिजली समय पर नहीं आ रही, प्राथमिक शालाओं में भोजन समय से नहीं मिल रहा, या फिर जो भोजन है उसकी गुणवत्ता है वो बिल्कुल खराब है, तो उस टाइप की समस्या वहां का इंसान ही, वहां का प्रतिनिधि ही समझ पाएगा। इसलिए क्या लिखा हुआ है, स्थानीय प्रतिनिधि द्वारा स्थानीय संसाधनों के माध्यम से। संसाधन भी कहाँ के होने चाहिए, वहीं लोकल के होने चाहिए, वहीं गांव के होने चाहिए, स्थानीय संसाधनों के माध्यम से। और लास्ट में है स्थानीय मुद्दों पर निर्णय लेना, क्या कहलाता है, panchayati raj कहलाता है। क्या बोला हमने, एक बार फिर से इसको रिपीट करते हैं। स्थानीय जनता द्वारा, स्थानीय चुनावों के माध्यम से, स्थानीय प्रतिनिधि द्वारा, स्थानीय संसाधनों के माध्यम द्वारा या स्थानीय संसाधनों द्वारा स्थानीय मुद्दों पर निर्णय लेना panchayati raj कहलाता है। क्या कहलाता है, panchayati raj कहलाता है। अगर सभी चीजें डाउन टू अर्थ होंगी तभी एक गांव विकास कर सकता है। सभी चीजें डाउन टू अर्थ होंगी तभी एक गांव विकास कर सकता है। ठीक है, तो panchayati raj की ये परिभाषा हो गई, आशा करता हूं आपको अच्छी लगी होगी। और इसके हम एमसीक्यूज भी सॉल्व करेंगे साथ साथ में। इस अगर इसमें से पहली बात तो एक भी प्रश्न आपका बाहर जाने नहीं वाला, जितने मैंने नोट्स बनाए, अगर चला भी जाता है तो इसके अलावा हम एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, उससे एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, अभी तक दस प्रश्न हम सॉल्व कर रहे थे, लेकिन अब हम कोशिश करेंगे कि रोज के बीस प्रश्न सॉल्व करें, यानी कि बीस का दम, अभी दस का दम चल रहा था, है ना। अब देखते हैं, लिखा हुआ है panchayati raj को अन्य शब्दों में विकेंद्रीकृत शासन व्यवस्था अथवा जन सहभागिता मूलक शासन व्यवस्था कहते हैं। panchayati raj को अन्य शब्दों में क्या कहते हैं, विकेंद्रीकृत शासन व्यवस्था या जन सहभागिता मूलक शासन व्यवस्था भी कहा जाता है। ऐसा क्यों कहा जाता है, इसका रीजन क्या है, वो सभी आपको पता चल जाए। ठीक है, और इसके अलावा panchayati raj को राज्य सूची में रखा गया है और इस पर कानून बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ किसके पास है, राज्य के पास है। panchayati raj को किस सूची में रखा गया है, panchayati raj को राज्य सूची में रखा गया है। panchayati raj को अन्य शब्दों में क्या कहते हैं, विकेंद्रीकृत शासन व्यवस्था कहते हैं। हमें रट लेना है, वीडियो तब तक देखना है जब तक एक चीज हमें रट नहीं जाएगी। बार बार किसी चीज पे समय बर्बाद नहीं करना। एक चीज तभी उठो करके, एक चीज एक टॉपिक से तभी उठो जब आप वो टॉपिक पूरी तरह से कंप्लीट कर लो। ठीक है, panchayati raj को अन्य शब्दों में विकेंद्रीकृत शासन व्यवस्था या जन सहभागिता मूलक शासन व्यवस्था कहते हैं। दूसरा पॉइंट है आपका, panchayati raj को राज्य सूची में रखा गया है। किस सूची में रखा गया है, राज्य सूची। और राज्य सूची को देखते ही साथ आपको अनुसूची याद आ जानी चाहिए। और अनुसूची में कौन सी अनुसूची याद आनी चाहिए आपको, जल्दी से कमेंट करके बताओ कौन सी अनुसूची है। जो राज्य सूची देखा आपको इससे क्या याद आया? राज्य सूची देखते ही साथ आपको अनुसूची नंबर सात याद आनी चाहिए, जिसमें शक्तियों के विभाजन की बात कही गई है। ठीक है, और ये कैसा लक्षण है, ये कैसा लक्षण है जल्दी बताओ।
ये एक संघात्मक लक्षण है। संघात्मक लक्षण का मतलब क्या होता है कि शक्तियों का बराबर बराबर विभाजित होना, यानी कि केंद्र के पास भी बराबर शक्तियां होंगी और राज्य के पास भी बराबर शक्तियां होंगी। इसको कितने भागों में विभाजित किया है शक्तियों को? तीन भागों में। पहला केंद्र सूची होगी, ठीक है, दूसरी आपकी राज्य सूची होगी और तीसरी आपकी समवर्ती सूची होगी। कौन सी सूची होगी? समवर्ती सूची होगी। केंद्र सूची पर कानून बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ केंद्र के पास होगा। केंद्र सूची पर कौन कानून बना सकता है? सिर्फ केंद्र बना सकता है। राज्य सूची पर कानून सिर्फ राज्य बनाएगा, जैसे कि panchayati raj अभी अपन ने पढ़ा। और समवर्ती सूची पर कानून केंद्र एवं राज्य दोनों बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम panchayati raj पढ़ रहे हैं और हम अनुसूचियों पे नहीं जा सकते। जा सकते हैं भैया, रिवाइज करना है, कैसे भी रिवाइज करें, लेकिन रिवाइज करना है, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है? panchayati raj को राज्य सूची में रखा गया है, इस पर कानून बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ राज्य के पास होगा। स्थानीय स्वशासन को सामान्यतः दो भागों में बांट सकते हैं। स्थानीय स्वशासन को सामान्यतः कितने भागों में बांट सकते हैं? दो भागों में बांट सकते हैं। एक होगा ग्रामीण स्तर का शासन और दूसरा होगा आपका शहरी स्तर का, ठीक है। ग्रामीण स्तर में क्या आ जाएगा? ग्रामीण स्तर में आएगा आपका panchayati raj और शहरी स्तर में आएगा नगर पालिकाएं। ग्रामीण स्तर पर क्या आएगा? panchayati raj और शहरी स्तर पर आएगा नगर पालिका, ठीक है। अब ग्रामीण स्तर पर उस समय जब अठारह सौ बयासी की अगर हम बात करें, उस अठारह सौ बयासी से लेके उन्नीस सौ या उन्नीस सौ पचास तक की भी हम बात करते हैं, तो उस समय इस पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा दिया जा रहा था। क्यों? उसका रीजन ये था क्योंकि गवर्नर को ये पता था, गवर्नर और उसकी काउंसिल को पता था कि जो इस एरिया में लोग रह रहे हैं, इस क्षेत्र में लोग रह रहे हैं, वो कर देने में ज्यादा सक्षम है, और जो यहाँ पर लोग रह रहे हैं वो किसान और मध्यम मजदूर वर्ग के लोग हैं, वो कर नहीं दे पाएंगे। तो वो विकास यहीं का कर रहे थे और कर भी यहीं से ले रहे थे। कहीं ना कहीं उस समय panchayati raj इसीलिए आगे नहीं बढ़ पाया आपका, ठीक है। हर एक फैक्ट में से एक क्वेश्चन भी बनना चाहिए आपका, ठीक है। अब अब लिखा हुआ है अनुच्छेद चालीस में राज्य द्वारा ग्राम पंचायतों के गठन का उल्लेख है। अनुच्छेद चालीस, मैंने बोला ना कि कोई भी चीज पढ़ रहे तुरंत दिमाग में अगर आप उससे रिलेट हो पा रहा है कुछ तो करो। अनुच्छेद चालीस को देखते ही साथ आपके दिमाग में D P S P, directive principle of state policy आ जानी चाहिए, ठीक है। अनुच्छेद चालीस को आपको पढ़ते ही साथ गांधीयन फिलोसफी, बहुत सारे महाशय ऐसा बोलते हैं कि संविधान सभा के ना तो गांधी जी सदस्य थे और ना ही संविधान में उनके विचार दिखाई देते हैं। तो अगर आप संविधान में गांधी जी के विचार देखना चाहते हैं तो आप एक बार डी पी एस पी देख लो, डायरेक्ट गांधीयन फिलोसफी वहां पर रिफ्लेक्ट होती है। गांधी जी हमेशा से यही चाहते थे कि जब गांव का विकास होगा, जब गांव का विकास होगा तभी क्या होगा, तभी एक देश का विकास हो पाएगा। यानी कि अगर आपकी नींव मजबूत है तभी आप एक मकान खड़ा कर सकते हो, तीन मंजिल, दस मंजिल या बारह मंजिल का। अगर आपकी नींव ही कमजोर है तो एक झटके में वो मकान ढह जाएगा। ऐसे ही अगर गांव अगर आपके कमजोर हैं तो देश का विकास हो ही नहीं सकता। ये प्रश्न भी आपका बनता है कि अनुच्छेद चालीस में राज्य द्वारा ग्राम पंचायतों के गठन का उल्लेख किया गया। किस अनुच्छेद में राज्य द्वारा ग्राम पंचायतों के गठन का उल्लेख किया गया है? तो इसमें आपका उत्तर होगा अनुच्छेद चालीस। ठीक है, अब चलते हैं उद्भव एवं विकास। उद्भव एवं विकास, वैसे अगर हम माने panchayati raj के इतिहास में तो ये आज का या अठारह सौ बयासी का विषय नहीं है ना, अठारह सौ बयासी से ये शुरू हुआ, ये चोलों के समय से माना जाता है। चोल जब थे उस समय भी ऐसी स्थानीय स्वशासन की एक व्यवस्था थी, उस समय panchayati raj नाम नहीं था, उस समय स्थानीय स्वशासन एक नाम था। ठीक है, और इतिहास को अगर हम देखें अभी अठारह सौ बयासी या उसके बाद का देखें तो उसको हमने दो भागों में बांटा है, एक स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले और दूसरा हमने बांटा है स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद। स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले की हम बात करें तो अठारह सौ बयासी, फिर इसके बाद उन्नीस सौ सात उन्नीस सौ नौ में हॉब हाउस ने कुछ बोला, फिर उसके बाद उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में द्वैत शासन लाया गया जिसमें हस्तांतरित सूची में रखा गया panchayati raj को। और इसके बाद उन्नीस सौ पैंतीस की बात करें जब कांग्रेस ने panchayati raj के लिए कुछ प्रयास किए थे, लेकिन उन्नीस सौ सैंतीस में क्या हुआ कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर वर्ल्ड वॉर हुआ और उसमें क्या किया गया कि भारत को बिना कांग्रेस से सहमति लिए वर्ल्ड वॉर में ढकेल दिया। कांग्रेस गुस्सा हो गई और जितना panchayati raj की संकल्पना थी वो वहीं के वहीं रखी रह गई क्योंकि कांग्रेस ने रिजाइन कर दिया। पढ़ लेते हैं जो लिखा हुआ है, ये तो छोटी सी एक स्टोरी बताई मैंने। अठारह सौ बयासी लॉर्ड रिपन जनक, अठारह सौ बयासी लिखा हुआ है लॉर्ड रिपन जनक। panchayati raj का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। रिपन ही पढ़ना है, अभी से अच्छे से पढ़ लो, रिपन नहीं पढ़ना है, लिटन नहीं पढ़ना है। वहां ऑप्शन आपको रिपिन भी मिलेगा, रिपन भी मिलेगा और लिटन भी मिलेगा। ना तो रिपिन होगा ना लिटन होगा, सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, रिपन होगा। आप बार बार बोलोगे सर आप ये बार बार क्यों बताइए, तो हमको पता है, आपको पता भले ही है, जब एग्जाम हॉल में बैठोगे जो प्रेशर होगा ना तो उसमें आपको समझ में नहीं आएगा, ये लगेगा कि ये रिपन गलत लिखा हुआ है, एक मात्रा तो इसमें आनी चाहिए, रिपिन होना चाहिए, जबकि रिपन ही होगा। अठारह सौ बयासी मैग्ना कार्टा, जो लॉर्ड रिपन थे इन्होंने स्थानीय स्वशासन की घोषणा की थी, जो घोषणा पत्र दिया था उसको क्या बोला गया, मैग्ना, स्थानीय स्वशासन का क्या बोला गया, मैग्ना कार्टा बोला गया। फिर उन्नीस सौ उन्नीस में आया द्वैध शासन। द्वैध शासन में इसको किस panchayati raj को किस सूची में रखा गया, द्वैध शासन में panchayati raj को हस्तांतरित सूची में। और उन्नीस सौ पैंतीस में कांग्रेस द्वारा कुछ प्रयास किए गए। ठीक है, फिर स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद, यहां पर बाद लिख लीजिएगा, बाद नहीं लिखा है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन, इससे भी डायरेक्ट प्रश्न बनता है कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब लाए गए, राष्ट्रीय हिस्सा विस्तार योजना कब लाई गई। ठीक है, तो उन्नीस सौ बावन सामुदायिक विकास कार्यक्रम और राष्ट्रीय हिस्सा विस्तार योजना भी उन्नीस सौ बावन होगा। अब नीचे जो फैक्ट लिखे हैं जिससे आपके बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, क्वेश्चंस भी वहां से काफी सारे क्लियर होंगे।
पढ़ते जाइए पढ़ते जाइए, क्योंकि दो हज़ार इक्कीस में आपको दो एग्जाम मिलने वाले हैं प्रीलिम्स के, लेकिन हमें कोशिश यही करनी है कि हमें ग्यारह अप्रैल वाला जो एग्जाम है उसी पर फोकस होके और दो अगस्त में मेंस देके इसके बाद इंटरव्यू देके दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में सिलेक्शन चाहिए है। आप भी सिलेक्शन लेंगे, हम भी सिलेक्शन लेंगे और सब एक ही जगह पर एक ही समय पर मिलेंगे। ऐसा नहीं कि आप अगस्त में प्रीलिम्स दो क्योंकि आपका अप्रैल में ढीले पड़ गए। अगर आप अभी से भी स्टार्ट करते हैं तो अभी से भी आपके पास पचानवे डेज है। आप प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस भी थोड़ा थोड़ा सा देख सकते हैं, क्योंकि हर बार जो हमें समय मिलता है, अगर हम लास्ट टाइम की बात करें हमें अंठावन दिन मिले थे, लेकिन अगर हम इस बार की बात करें तो इस बार हमें पूरे एक सौ पाँच या नहीं एक सौ चार दिन मिले थे और अभी आज से हम काउंट करें तो आज से पंचानवे दिन बचे हुए हैं। तो बिल्कुल पढ़ते जाएं, जितना जो आप कवर कर पा रहे हैं, जो नहीं कर पा रहे हैं। raksha academy इतना सारा कंटेंट प्रोवाइड करा रहा है, अभिषेक सर के जो वीडियोस आ रहे हैं, जो आनंद सर के वीडियोस आ रहे हैं, बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव रहते हैं, जरूर देखा करें। और सारे वीडियो कुछ टाइम के लिए अपने सोशल मीडिया से दूर हो जाओ, क्योंकि सोशल मीडिया पे आप लोग जो काम की चीजें होती हैं वो नहीं पढ़ते। आपको क्या देखना होता है कि आयोग ने क्या बोल दिया, अब ये पेपर में क्या कटिंग निकली, आप लोग कटिंग ही भेजते थे। आपको उस कटिंग से क्या करना है, आयोग की सूचना देखो ना कि आयोग ने क्या लिखा है। कुछ लोग इसी में पढ़े हैं कि सीट्स कम है, अरे सीट्स कम है तो उसमें भी सीट में एक सीट आपकी होनी चाहिए ना, एक सीट आप अपनी ले लो, अगर एक भी सीट आती है तो वो भी आपकी है, ठीक है। अब देखते हैं वर्ष अठारह सौ बयासी में लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन की घोषणा की। वर्ष अठारह सौ बयासी में लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन की घोषणा की, अतः लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है या कहा जाता है। लॉर्ड रिपन को क्या कहा जाता है? स्थानीय स्वशासन का जनक। और अठारह सौ बयासी के स्थानीय स्वशासन संबंधी प्रस्ताव को स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ये हम पढ़ चुके इसलिए जल्दी जल्दी से बता रहे हैं। उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के तहत द्वैध शासन व्यवस्था लाई गई। द्वैध शासन व्यवस्था उन्नीस सौ निन्यानवे में लाई गई। आपको अब होमवर्क ये है, कमेंट में आपको ये बताना है कि द्वैध शासन प्रांतों में कब लाया गया, द्वैध शासन केंद्र में कब लाया गया, प्रांतों से कब द्वैध शासन हटाया गया, किस विषय द्वैध शासन में कितनी सूची है, प्रांतों को कितने विषयों में बांटा गया था, कितनी सूचियों में बांटा गया था, ये आपको बताना है, ठीक है। ये तो मैं ही बता दे रहा हूं अभी, आप तो ये बता देना कि प्रांतों में कब लाया गया था और केंद्र में कब लाया गया था द्वैध शासन। इसके बाद जैसे ही panchayati raj वाला टॉपिक खत्म होगा, आपकी स्पोर्ट्स की क्लासें आने लग जाएंगी, स्पोर्ट्स के नोट्स बन चुके हैं और सारी चीजें अच्छे से कवर की जाएंगी स्पोर्ट्स में। सबसे पहले लेक्चर रहेगा आपका ओलंपिक गेम का। द्वैध शासन में एक बांटा गया है आरक्षित विषय, उस समय आरक्षित विषय में रखा गया था एक को, और एक को रखा गया था हस्तांतरित में।
ठीक है, आरक्षित में ऐसे विषयों को रखा गया था जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण थे, जैसे वित्त संबंधी विषय हो गए, जैसे रक्षा सेवाएं हो गई, जैसे और भी जो इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं उनको रखा गया था। क्यों? क्योंकि इस पर जिनका नियंत्रण था वो गवर्नर उनकी काउंसिल थी, ठीक है, अंग्रेज ही लोग थे। और और हस्तांतरित विषयों में ऐसे विषयों को रखा गया था जिनका कोई मतलब नहीं था, मतलब नहीं था ऐसे ही मान सकते हैं। उनका क्या था, जैसे पर्यावरण संबंधी मामले हो गए, panchayati raj को ही रख दिया। इन पर किनका नियंत्रण था? इन पर भारतीयों का नियंत्रण था। और panchayati raj को हस्तांतरित विषय में रखा गया। कहीं ना कहीं यही कारण था कि उस समय भी panchayati raj की जो संकल्पना थी वो धरी रह गई या असफल हो गई। क्यों? क्योंकि panchayati raj के लिए जितनी भी चीजें, जितना भी धन की जरूरत पड़ती थी, वित्त की जरूरत पड़ती थी, वो कहाँ से मिलना था? वो आरक्षित विषय में जो बैठे थे वित्त संबंधी मामले में गवर्नर, उनकी काउंसिल, उनसे मिलना था। और वो बोल देते थे क्या करना है, क्यों विकास करना है, गांव का क्या करेंगे, शहर का विकास करेंगे, वहां से कर मिलेगा, इस टाइप के उनके क्वेश्चंस रहते थे। और इसी वजह से उन्हें पैसा नहीं मिल पाया जो भारतीयों के नियंत्रण में हस्तांतरित विषय थे उनके लिए। और कहीं ना कहीं हम बात करें तो इसी वजह से वो असफल रहे। अब अगला है विकास संबंधी मुद्दों को प्राथमिकता। यहाँ पर एक चीज छूटी हुई है, ये तो हम देख ही लेंगे। यहाँ जो हमने नाइनटीन थर्टी फाइव का कांग्रेस का लिखा है, हम बता भी चुके हैं आपको कि नाइनटीन थर्टी फाइव में कांग्रेस ने panchayati raj के लिए प्रयास करने शुरू किए। कांग्रेस उस समय की सबसे बड़ी पार्टी थी, उसने प्रयास भी किए, लेकिन गुस्सा वो कब हो गई, जब उन्नीस सौ सैंतीस में भारत को विश्व युद्ध में धकेल दिया बिना पूछे। जो देश में सबसे वजनदार है, वह सबसे वजनदार पार्टी है, एटलीस्ट उससे एक बार पूछना चाहिए था, नहीं पूछा। उसको भी, उनको भी गुस्सा आई, कांग्रेस वालों को, उन्होंने रिजाइन कर दिया, पद त्याग दिया, सब कर दिया। इस वजह से क्या हुआ, उसको हटा दिया, जो संकल्पना थी वो नहीं रह पाई। विकास संबंधी मुद्दों को प्राथमिकता एवं जन सहभागिता को सुनिश्चित करने हेतु दो कार्यक्रम प्रस्तुत किए गए, सामुदायिक विकास कार्यक्रम नाइनटीन फिफ्टी टू और दूसरा कार्यक्रम था राष्ट्रीय सह विस्तार योजना नाइनटीन फिफ्टी टू। दो कार्यक्रम लाए गए। अब इन कार्यक्रमों की जांच के लिए समितियां कुछ बनाई गई, जैसे कि एक बलवंत राय मेहता समिति, एक अशोक मेहता समिति, जी वी के राव समिति, लक्ष्मीमल सिंघवी समिति। ये जो सारी समितियां थी, इनके अध्यक्ष कौन थे, किनकी अध्यक्षता में इनको गठित किया गया, कब ये समितियां बनाई, किसकी सरकार में ये समितियां बनी, इनकी सिफारिशें क्या रही। या कथन और कारण में एक प्रश्न बन सकता है कि निम्नलिखित में से लक्ष्मीमल सिंघवी की कौन सी सिफारिश नहीं थी या बलवंत राय मेहता की कौन सी सिफारिश नहीं थी, कितने स्तरीय मॉडल दिया किसने। ये सारे जो प्रश्न हैं ये सब समितियों से बनेंगे और सबसे ज्यादा प्रश्न यहीं से बनते हैं। कल हम समितियों को देखने वाले हैं। तब तक के लिए आप raksha Academy के यूट्यूब चैनल पर, इंस्टाग्राम चैनल पर, फेसबुक पेजेस पर जितना इंफॉर्मेटिव कंटेंट आ रहा है, जितना आपको फ्री मिल रहा है, जो लोग ऐसे जगह पर बैठे हैं शहर में जिनके पास सारा कंटेंट है, जिनके पास सारी किताबें उपलब्ध हैं, उनके लिए तो ठीक है, लेकिन जो गांव में बैठे हैं, जो ना तो किताब खरीद पा रहे हैं, कोई फाइनेंशियल कंडीशन से गुजर रहा है, कोई गांव में है तो वो दूर है बहुत ज्यादा, शहर में जा नहीं पा रहा, तो उनके लिए raksha Academy एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बिल्कुल निश्चित ही आपके लिए यूजफुल होने वाला है। तो धन्यवाद।